खामोश को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। खामोश का मतलब होता है चुप, यानी कि जिसमें से कोई आवाज़ ना आ रही हो या जो बोल ना रहा हो। तो खामोश को इंग्लिश में आप Silent या Quiet कह सकते हैं, Silent या Quiet. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि कक्षा में सभी छात्र खामोश थे, तो आप कह सकते हैं all the students in the class were silent. All the students in the class were silent. या अगर आप ये कहना चाहें कि रात के समय गांव का हर कोना खामोश हो जाता है, तो आप कह सकते हैं at night every corner of the village becomes silent. At night every corner of the village becomes silent.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।